हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूं हनी चिली पोटेटो की रेसिपी जिसे मैंने बनाया है कास्ट आयरन की कड़ाई में इसे मैंने ओनलाइन मगवाया था और यह कूक बीट कंपनी की कड़ाई मैं यहां पर यूज कर रही हूं और इसका बेनफिट य इसके बाद हम इनो फ्राइब करेंगे जब आप इसे फ्राइब करें तो जो तेल है वह बहुत गरम होना चाहिए तभी अच्छे से फ्राइब होंगे आप देख रहें कि यह जो पोटेटो जैंदे दिरे फ्राइब हो रहे हैं और इनका जो कलर है वह चेंज होने लग गया है बस हलका से गूल्डन ब्राउन हमें करना है और इसके बाद हम इसे निकाल लेंगे और सारे जो पोटेटो मीर्ट और हम सेम कडाई में थोड़ा सा ओईल लेंगे और इसमें डालेंगे कटे लिशं अर इसे धौता हुण प्याज और कटी हुई लाल और पीली शिम्ला मिर्च आप चाहें तो हरी भी आड़ कर सकते हैं इसे भी हम अच्छे से सौटे करेंगे ज्यादा हमें इसे सौफ्ट नहीं करना है बस हल्का सा इसे सौफ्ट करना है और इसके साथ ही मैं इसमें डाल रही हूँ जिंजर गार्लिक पेस्ट और कटी हुई हरी मिर्च और इसके साथ ही मैं इसमें डालूँगी एक से डेढ़ चमच नमक आधा चमच पिसी हुई काली मिर्च दो से तीन चमच टॉमेटो सॉस एक चमच रेड़ चिली सॉस आधा चमच सोया सॉस और आधा चम्मच विनेगर और इसके साथ ही मैं इसमें डाल रही हूँ 1.5 से 2 चम्मच शहध अगर आपके पस शहध नहीं है तो आप इसमें चीनी भी एड़ कर सकते हैं और इन सब चीजों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसके साथ ही मैं इसमें डाल लेंगे जो हमने आलू फ्राय करके रखे थे सारे जो आलू है मैंने इसमें डाल दिया है और हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसे ढखकर लगबग एक से डेड़ मिनट तक पकाएंगे तांकी जो मसाला है इसमें अच्छे से कोट हो जाए और इसे रखके हुए लगबग दो मिनट हो चुके हैं और ये जो हमारे हनी चिली पोटाइटोस है ये बन के त्यार है ये देखने में जितनी अच्छी लग रही है ये खाने में भी उतनी अच्छी बनी है और इसे हम गार्निश करेंगे हरे धनी के साथ तो आपको मेरी ये रेस्पी कैसी लगी मुझे कमेंट करके जरूर बताएं और अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें थैंक यू